Hi everyone, welcome to Abhimanyu IAS. My name is Rohit Garcha and this series is called To the Point. To the Point एक ऐसी सीरीज है जहां पे हम लोग Current Affairs को डिस्कस करते हैं, किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक को उठाया जाता है किसी एक वीडियो के अंदर और उसे इतने लेवल पे डिस्कस किया जाता है कि आपके प्रीलिम्स के अंदर उससे रिलेटेड कोई भी जो सवाल है वो ना रुके और आप उसको जो है आसानी से अटेम्प्ट कर सको। तो To The Point के अंदर आज का जो हमारा टॉपिक है that is human organ transplantation के अंदर कुछ नई गाइडलाइंस आई हैं। तो वो क्या नई गाइडलाइंस है कि अब ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन कैसे होगा, राइट, और कौन-कौन सी नई चीजें, पहले क्या सिस्टम था, ये सारी चीजें हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। सो, uh, शुरू करते हैं हम आज का टॉपिक। उससे पहले let me tell you about this course which is already going on. It is current affairs course for pre as well as mains. जैसे कि आपको पता है कि अभी जो हम बात कर रहे हैं इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हम लोग जो हैं, uh, सिर्फ और सिर्फ आपके प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से जो है पर्टिकुलर करंट अफेयर को जो है हम, uh, उठाते हैं और उसे डिस्कस करते हैं। ऑन the other hand इस कोर्स के अंदर आपको प्री प्लस मेंस जो है बोथ जो चीजें आपको यहाँ पे कवर्ड मिलेंगी and it is available both in offline as well as online format. In addition to that you get a 7 days free trial as well. So आप एक बार ट्रायल लेके देखिए इसका और आपको समझ में आएगा कि Current Affairs किस तरीके से कवर होते हैं, है ना। अगर आपने नहीं भी कोर्स आगे कंटिन्यू करना, at least you will understand कि करंट अफेयर को पढ़ा कैसे जाता है, है ना, और उसमें से क्या-क्या सवाल पूछे जा सकते हैं, तो ये बेनिफिशियल रहेगा। तो you just take the 7 days free trial, link is in the description, you can check it out. ये कोर्स किस तरीके से होता है वो भी मैं आपको वीडियो के एंड में जो है जाता जाता आपको जरूर एक बार बता के जाऊंगा कि ये कोर्स चलता कैसे है। अभी जो हमारा आज का मुद्दा है हम उस पर चलते हैं, that is transplantation of human organs. तो सबसे पहले थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट देखते हैं इसका कि कौन-कौन से एक्ट के तहत, मतलब किस एक्ट के तहत ये होता है। It is under Transplantation of Human Organs Act 1994, provides various regulations for provides various regulations for the removal of human organs and its storage, right? It also regulates the transplantation of human organs for therapeutic purposes and for the prevention of commercial dealings in human organs. मतलब जो commercial dealing, जो कालाबाजारी होती है, अ, human organs की, उसको भी इस एक्ट के तहत ही जो है वो रोका जाता है और यही एक्ट है जो रेगुलेट करता है कि लीगली किनको ये जो है ट्रांसप्लांट होगा, है ना। तो ये भी आपको एक पोटेंशियल प्री का जो है वो सवाल बन सकता है कि एक ही एक्ट है या दो एक्ट है, है ना। तो ये जो चीजें हैं ये इस एक्ट के थ्रू ये सारी चीजें जो हैं ये both the things are covered here. चलिए आगे चलते हैं।
Key highlights of the new guidelines की अभी क्या हो रहा है। Number one guideline is that age cap जो है, अपर एज लिमिट जो है वो अब नई गाइडलाइंस के तहत वो हटा दी जाएगी। ठीक है, the upper age limit has been removed as people are now living longer. Reasoning क्या है कि अब जो लोग हैं वो ज्यादा जी रहे हैं। देखते हैं कि पहले कितनी थी। Earlier according to NOTTO, National Organ and Tissue Transplant Organisation, ये उसकी एब्रीविएशन है NOTTO, an end stage organ failure patient above 65 years of age was prohibited from registering to receive the organ. मतलब पहले क्या होता था कि अगर पैंसठ साल से ऊपर की उम्र है तो वो इंसान जो है वो रजिस्टर भी नहीं करवा सकता कि आपको, आप वेटिंग लिस्ट में भी नहीं आओगे कि ट्रांसप्लांट के लिए अगर कोई ऑर्गन अवेलेबल है तो you won't even be considered and आप जो है लिस्ट से बाहर रहोगे। तो अब जो है जो एज कैप है, जो कैपिंग थी 65 इयर्स की, वो रिमूव हो गई है। अब यहां से देखो दो सवाल बन सकते हैं जिसमें वो पूछ लेगा कि कैपिंग पहले कितनी थी, है ना, और या वो पूछ लेगा कि अब, अब वो बोल देगा कि अब कैपिंग इज 70 इयर्स, है ना, या now the new capping is 75 years, अब कोई कैपिंग है ही नहीं। ठीक है, तो बेसिकली ये है इसका जो जिस्ट है। चलिए आगे देखते हैं। No domicile requirement. Second is no domicile requirement. Domicile क्या होता है ये आप लोगों को पता ही है, तो अब डोमिसाइल की रिक्वायरमेंट नहीं है। देखते हैं कि क्या है ये। The ministry has removed the domicile requirement to register as an organ recipient in a particular state under one nation one policy move. ये हम, हमको बहुत सारी चीजों में देखने को मिलता है, one nation one policy move जो आपको बहुत सारी एरे ऑफ थिंग्स के अंदर देखने को मिल रहा है। बेसिकली सेंट्रल गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर ही अब धीरे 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 इस तरफ को जाता जा रहा है कि एक लॉ होना चाहिए, सेंट्रल लॉ, जो कि पूरे कंट्री वाइड को जो है गवर्न करे। तो ये भी जो है उसका ही बाय प्रोडक्ट है। तो इन केस अगर यूपीएससी ने इस थीम के ऊपर सवाल पूछना हुआ वन नेशन वन पॉलिसी के ऊपर, तो ये एक अच्छा कैंडिडेट है। ये एक पर्टिकुलर एक्ट जिसके अंदर न्यू रेगुलेशंस, अ, जो है वो रिकमेंड हो चुकी हैं, तो ये वाली जो है पर्टिकुलर चीज जो है ये आपके इस ये टॉपिक जो है उस पर्टिकुलर थीम के अं-, अंडर आपका एक इंपॉर्टेंट सवाल जो है वो डेफिनेटली बन सकता है। Now a needy patient can register to receive an organ in any state of his or own, his or her own choice and also be able to get this surgery done there. तो पहले क्या था कि जिस स्टेट के आप डोमिसाइल हो अब वहीं पे आप उसको रजिस्टर करना होता था आपको। अब ऐसा नहीं है, अब आप किसी भी स्टेट के अंदर रजिस्टर करा सकते हो और किसी भी स्टेट के अंदर जो है वहां पे आप सर्जरी भी ऑप्ट कर सकते हो। पहले ऐसा नहीं था। Next point, no fees for registration. ये सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, ये आपको, अ, चाहे एक बड़ा सवाल पूछ के वहां पे पूछा जा सकता है कि कैसे कैसे है कि which of the following is true, which of the following is not true, कुछ इस तरीके से पूछा जा सकता है। तो आपको सारे पॉइंट्स जो है वो बहुत ध्यान से रखने।
No fees for registration. There will be no registration fees that states use to charge for this, this purpose. The center has asked the states that used to charge for such registration, for such registration to not do so, है ना। तो सेंटर बोल रही है कि अगर आज आप चार्ज कर रहे हो तो नहीं, पहले ये जो चार स्टेट्स थी ये जो है, अम, मनी जो है वो सॉर्ट करती थी। कौन कौन सी चार स्टेट्स हैं? गुजरात, तेलंगाना, महाराष्ट्र एंड केरला। ये जो चार स्टेट्स हैं यहाँ पे आपको जो है चार्ज होता है, ये they use to charge anywhere between 5000 to 10,000 rupees, है ना। और, अ, इसके बाद में आप पेशेंट की वेट लिस्ट के अंदर, रेसिपिएंट की वेट लिस्ट के अंदर जो है अपना नाम दे सकते हो। आगे चलते हैं, इंडिया में करंट सिनेरियो है क्या ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन का? देखिए मोस्टली इससे आपका प्रीलिम्स का सवाल जो है वो नहीं आएगा, है ना, बट आपका मेंस के अंदर थोड़ा सा पार्ट जो है वो यहाँ पे, अ, आपको यूज, अ, में आ सकता है। India conducts the third largest number of transplants in the world. Comments में बताइए कि 1 एंड 2 पे कौन है, थोड़ी रिसर्च कीजिए और मुझे लिख के बताइए यहाँ पे कि, अ, 1 एंड 2 पे कौन है। India conducts third largest number, ठीक है, चलो फैक्चुअल थिंग। अगर आपने ऐसे शुरू, ऐसे में कोई आंसर शुरू करना है, है ना, या प्रोबेबली एथिक्स में कोई आंसर शुरू करना है, या किसी भी और जीएस में अपने आंसर शुरू करना है, तो ये देखो आपको सीधा फैक्चुअल चीज है जो कि आपके सामने आप एक बहुत बढ़िया से सेंटेंसेस को आप यूज कर सकते हो। Organs from deceased donors accounted for nearly 17.8% of all transplantation in 2022. Deceased माने मरे हुए पेशेंट, मरे, मरे हुए donors. The total number of deceased organ transplants climbed from 837 in 2013 to 2765 in 2022. है ना? The number of organ transplants with organs from both deceased and living donors increased from 4990 to 15,000 roughly. ठीक है, तो करंटली जो पिछले साल का जो डोनेशन चली है that is 15,000, uh, uh, ट्रांसप्लांटेशन जो है they, they took place, more than 15,000 transplantation took place in 2022 in India. तो ये वो डेटा बोल रहे हैं। Every year an estimated 1.5 to 2 lakh people need kidney transplantation. तो सच अ ह्यूज नंबर, और हमारी ट्रांसप्लांटेशन कितनी चल रही है? 15,000। Only around 10,000 got one, ये किडनी की बात हो रही है, only around 10,000 got one in 2022. Of the 80,000 people who required liver transplantation, less than 3,000 got one. ठीक है जी, तो ये सिनेरियो है इंडिया में, अ, ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन का। तो इससे आपको समझ में आ रहा होगा कि जो पिक्चर है वो इतनी ज़्यादा सुहानी नहीं है, it is gloomy, it is dark थोड़ी सी, है ना। तो इस वजह से इस टाइप के टॉपिक जो है उनका पोटेंशियल थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ जाता है प्रीलिम में पूछने के लिए भी और साथ साथ आपके मेंस में पूछने के लिए भी, और बहुत ही, अम, Because India is a secular, uh, secular state and India wants to help its people. Basically India का काम है, India is a socialist state, India का काम है कि अपने लोगों को जो है हमने सर्व करना है। Secular word was, uh, spoken mistakenly. So India का जो काम है सोशलिस्ट होने के नाते उनको जो है, uh, लोगों को सर्व करना है, राइट। तो इस टाइप के सिनेरियो में जब हम देखते हैं कि यार एक तरफ सरकार ने जो लोगों को है सर्व करना है और दूसरी तरफ ऐसी ऐसी पिक्चर आ रही है, तो यहाँ पे एज एन यूपीएससी एस्पायरेंट और for that matter any civil services, आपको ये पता होना चाहिए कि करंट सिनेरियो क्या चल रहा है, ये होता कैसे है, और अब जो नई गाइडलाइंस है उनके तहत भी जो है आपको सब कुछ अपडेटेड होना चाहिए। वहां पे कोई भी सवाल किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है। That is all in today's topic. बहुत सिंपल सा टॉपिक था ये, ज़्यादा इसमें कुछ है नहीं है। I was telling you about the course. Basically that course which were, which we were talking about, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके अंदर आपको थ्री प्रॉन्ग्ड स्ट्रेटेजी मिलेगी। Number one, you get a class which is, uh, which happens on every Saturday and Monday. तो इस क्लास के अंदर what you get is, uh, जो भी पिछले हफ्ते का करंट अफेयर्स अभी जो इंपॉर्टेंट आए होते हैं उनको हम बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से क्लास के अंदर जो है हम समझते हैं, उनके नोट्स बनाते हैं और साल के एंड में आपके पास एक रजिस्टर बचता है जिसके अंदर आपके ऑलमोस्ट सारे करंट अफेयर कवर्ड होते हैं। इन केस यूपीएससी के अंदर कोई सवाल आता है जो कि करंट ओरिएंटेड है तो वो आपके रजिस्टर में डेफिनेटली होगा ही होगा, राइट। उससे बाहर जो है सवाल नहीं आएगा। इन केस आपके रजिस्टर से बाहर सवाल आता है तो दैट मीन्स वो इंडिया में किसी को नहीं आता होगा, वो छोड़ने वाला सवाल होगा। Second, you get weekly PDFs. Third, you get weekly test. अभी वीकली पीडीएफ्स क्या है कि ये आपको ना हाईली क्यूरेटेड फॉर्म के अंदर एक डॉक्यूमेंट मिल जाता है जिसके अंदर एक हफ्ते के करंट अफेयर होते हैं फ्रॉम मल्टीपल सोर्सेज, और, अ, स्टैटिक पोर्शन की जो है उसके अंदर, अ, रिसर्च वर्क जो है वो भी आपके जो है वो डन रहता है। तो once you read the PDF आपका बहुत सारे न्यूज़पेपर एक साथ में कवर हो जाते हैं, right. So this class and this PDF it covers you for sure, right. उसके बाद में यू गेट वीकली टेस्ट जो कि करंट अफेयर के होते हैं, और अगर वीकली टेस्ट आप देते हो और ये सारी चीज़ें आपकी जो हैं वो पक्की हो जाती हैं, रिवाइज हो जाती हैं, that means you are all done. All right, so that was all in today's video. My name is Rohit Garcha. Thank you for watching To The Point, and this is Abhimanyu IAS. And let me tell you what Abhimanyu IAS, it's a platform which prepares you for civil services for UPSC and various state exams, and has more than 23 years of experience in this particular field and has given out more than 2200 positive results since 1999. Thank you so much for watching.